नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मन की बात कार्यक्रम में कुछ स्वदेशी ऐप का जिक्र किया। इस कार्यक्रम में स्वदेशी ऐप की खासियत का जिक्र किया। मन की बात कार्यक्रम में देश को आत्मनिर्भर बनाने का संदेश दिया। उन्होंने युवाओं से अपील करते हुए कहा, आप भी इसमें योगदान दें। पीएम मोदी ने कहा, आज जब हम देश को आत्मनिर्भर बनाने का प्रयास कर रहे हैं तो हमें पूरे आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़ना है। हर क्षेत्र में देश को आत्मनिर्भर बनाना है। झारखंड में पिछले दो दिनों से मानसून कमजोर पड़ा है। पिछले 24 घंटे में कुछ राज्यों में ही हल्की बारिश रिकॉर्ड की गई है। मौसम विभाग के अनुसार एक कम दबाव का चक्रवाती क्षेत्र दक्षिणी पश्चिमी की तरफ बढ़ रहा है, जिससे 1 सितंबर को राज्य में बारिश होने की संभावना है। बता दें कि पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा, सरायकेला, खरसावां, देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा में बारिश के साथ वज्रपात की संभावना है। एक सितंबर से झारखंड में चलेंगी बसें, देना होगा दोगुना किराया। अनलॉक 4.0 की प्रक्रिया शुरू हो गई है। लोग अब अपने जिला से दूसरे जिलों में जा सकेंगे। एक सितंबर से राज्य में 3000 बस सड़कों पर दौड़ने लगेंगी। इसके लिए दोगुना किराया देना पड़ सकता है। बताया जा रहा है कि झारखंड बस ओनर्स एसोसिएशन की 14 जिलों में हुई बैठक में 70 से 100 प्रतिशत किराए बढ़ाए जाने की मांग रखी गई है। उधर सरकार ने यात्रा करने वाले लोगों से अपील किया है कि आरोग्य सेतु ऐप इंस्टॉल अवश्य करें, साथ में मास्क जरूर पहने। यात्रा के दौरान पान, गुटखा, तंबाकू, धूम्रपान, खैनी खाना प्रतिबंध रहेगा। बस चालक को कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग के लिए यात्रियों का रिकॉर्ड पूरा पता के साथ मोबाइल नंबर के साथ रखना होगा। झारखंड में 1323 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो बोकारो से एक सौ अठहत्तर, चतरा एक सौ दस, देवघर सोलह, धनबाद इकतीस, दुमका एक सौ संतावन, पूर्वी सिंहभूम पचासी, गढ़वा पंद्रह, गिरिडीह उनहत्तर, गोड्डा इक्कीस, गुमला बीस, हजारीबाग सैंतीस, जामताड़ा पच्चीस, खूंटी ग्यारह, कोडरमा छब्बीस, लातेहार नौ, लोहरदगा पाँच, पाकुड़ एक, पलामू उनतीस, रामगढ़ एक सौ चौबीस, रांची दो सौ अड़तालीस, साहिबगंज पंद्रह, सरायकेला बासठ, सिमडेगा बारह, पश्चिमी सिंहभूम सत्रह मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या अड़तीस हज़ार चार सौ पैंतीस है, जबकि छब्बीस हज़ार चार सौ अड़तालीस लोग स्वस्थ हुए और चार सौ दस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या छत्तीस लाख उन्नीस हज़ार एक सौ उनहत्तर है, जबकि सत्ताईस लाख बहत्तर हज़ार नौ सौ अट्ठाईस लोग स्वस्थ हुए और चौंसठ हज़ार छः सौ सत्रह की मृत्यु हुई। भारत में नए केस उनासी हज़ार चार सौ संतावन मिले। रविवार को 10 लोगों की मौत हुई है, जो पूर्वी सिंहभूम से सात, पश्चिमी सिंहभूम, पाकुड़, दुमका से एक एक की मौत हुई है। रविवार को ग्यारह सौ बयासी मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची उनतीस सौ सोलह, पूर्वी सिंहभूम चौबीस सौ उनतीस, रामगढ़ छः सौ इकसठ, बोकारो पाँच सौ छिहत्तर, हजारीबाग पाँच सौ सैंतालीस, धनबाद चार सौ सत्तर, कोडरमा चार सौ चार, गिरिडीह तीन सौ उनहत्तर, दुमका तीन सौ उनसठ, सरायकेला तीन सौ चालीस, गढ़वा तीन सौ अठारह, लातेहार तीन सौ सत्रह, साहिबगंज तीन सौ, चतरा दो सौ उनहत्तर, पलामू दो सौ उनसठ, पश्चिमी सिंहभूम दो सौ पैंतालीस, खूंटी दो सौ चौदह, गुमला एक सौ निन्यानवे, सिमडेगा एक सौ निन्यानवे, देवघर एक सौ तिरपन, जामताड़ा एक सौ छब्बीस, लोहरदगा एक सौ सात, गोड्डा संतानवे, पाकुड़ अड़सठ मरीज फिलहाल एक्टिव हैं।
झारखंड में आज एक लाख चालीस हजार लोगों की होगी संक्रमण जांच। कोरोना जांच में तेजी लाने के लिए छठा विशेष जांच अभियान सोमवार को पूरे राज्य में चलाया जाएगा। बता दें कि इस विशेष जांच अभियान में रैपिड एंटीजन टेस्ट से कुल एक लाख चालीस हजार लोगों की कोरोना जांच का लक्ष्य रखा गया है। इसके तहत आठ जिला में प्रति जिले पचहत्तर सौ सैंपल का लक्ष्य रखा गया है। ये वैसे जिला है जहां कोरोना की संक्रमण दर अधिक है। इसमें से रांची, बोकारो, धनबाद, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, गिरिडीह, हजारीबाग तथा पलामू सम्मिलित हैं। मंत्री मिथिलेश ठाकुर डोनेट किए प्लाज्मा। झारखंड सरकार के पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने अपना प्लाज्मा डोनेट किया है। वे दोपहर रिम्स के प्लाज्मा बैंक पहुंचे और प्लाज्मा डोनेट किया। दो दिन पहले मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने प्लाज्मा डोनेट की इच्छा जताई थी। अपना ब्लड सैंपल जांच के लिए रिम्स के ब्लड बैंक में भेजा था। Hemant Soren ने दोहराया स्थगित हो जेई और नीट की परीक्षा। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने एक बार फिर कहा है कि जेई और नीट की परीक्षाएं स्थगित की जाए। देश में कोरोना संक्रमण के मामले में प्रतिदिन रिकॉर्ड बढ़ोतरी हो रही है। यह संख्या अठहत्तर हजार पहुंच चुकी है। ऐसे में संक्रमण काल में सितंबर में आयोजित होने वाली परीक्षा लाखों बच्चों के स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकता है। इस बात का ध्यान केंद्रीय शिक्षा मंत्री को रखना चाहिए। 10 सितंबर को जितिया पर्व, संतान की लंबी उम्र के लिए निर्जल व्रत करेंगी महिलाएं। इस वर्ष जितिया पर्व 10 सितंबर को है। वंश वृद्धि एवं संतान की लंबी आयु के लिए महिलाएं कृष्ण पक्ष अष्टमी तिथि को यह व्रत करती है। इसमें महिला करीब 24 घंटे निर्जल और निराहार रहती है। बता दें कि इस बार आश्विन कृष्ण पक्ष अष्टमी तिथि आगामी 9 सितंबर की रात में नौ बजकर छियालीस मिनट पर प्रारंभ होगा और 10 सितंबर की रात दस बजकर चार मिनट तक रहेगा। कोकर स्थित खिलौना फैक्ट्री चालू करने का आग्रह। भारतीय जनता पार्टी के राज्यसभा के पूर्व सांसद अजय मारू ने राज्य सरकार से कोकर स्थित खिलौना फैक्ट्री को फिर से चालू करने का आग्रह किया है। उन्होंने रविवार को कहा है कि यह फैक्ट्री काफ़ी लोकप्रिय था और इसमें तरह-तरह के देसी खिलौने बनाए जाते थे, जिनकी मांग भी बहुत थी, लेकिन आर्थिक तंगी के कारण इस फैक्ट्री को बंद करना पड़ा।
लाह की खेती से आत्मनिर्भर बन रहे किसान। झारखंड में रांची जिला के ओरमांझी प्रखंड के किसान इन दिनों लाह की खेती कर आत्मनिर्भर की ओर कदम बढ़ा रहे हैं। यहां के किसान का कहना है कि परंपरागत कृषि से हटकर व्यावसायिक खेती करने से आमदनी में कई गुना वृद्धि हो रही है। 200 श्रद्धालु बाबा की पूजा कर रहे प्रतिदिन। देवघर बाबा मंदिर को 200 साधारण श्रद्धालु के लिए सामाजिक दूरी का पालन करते हुए दर्शन की व्यवस्था कराने का न्यायालय ने निर्देश दिया था, जिसके बाद यह व्यवस्था तीन दिनों तक लागू रही। इसके बाद लगातार भीड़ में वृद्धि होने के कारण आज से देवघर मंदिर प्रशासन और जिला प्रशासन ने भक्तों को मंदिर में एंट्री के लिए मानसिंधी स्थित फुट ओवर ब्रिज और क्यों कंप्लीट के माध्यम से मंदिर के संस्कार मंडप होते हुए गर्भगृह में प्रवेश कराया।
सांसद साक्षी महाराज एकांतवास से मुक्त। उत्तर प्रदेश के भाजपा सांसद साक्षी महाराज को जिला प्रशासन ने रविवार को गृह एकांतवास से मुक्त कर दिया। दोपहर बाद कड़ी सुरक्षा के बीच भाजपा सांसद दिल्ली के लिए रवाना हुए। बताया जाता है कि शनिवार को स्थानीय प्रशासन ने साक्षी महाराज को चौदह दिन के लिए गृह एकांतवास किए जाने के बाद प्रदेश भाजपा नाराज़ हैं। सभी दुकानदार और जिलावासी अपना टेस्ट कराएँ, रामगढ़ एसडीओ। रामगढ़ जिला में कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए जिला प्रशासन ने सभी लोगों को अपना टेस्ट कराने को कहा है। एसडीओ कीर्ति श्री ने ज़िले के तमाम लोगों से अपील जारी करते हुए कहा कि वे अपना स्वैब सैंपल विशेष कोरोना जाँच कैंप में दे सकते हैं। दुमका सेंट्रल जेल में 133 पॉजिटिव मरीज़ मिले। दुमका में रविवार को कोरोना पॉजिटिव मरीजों का रिकॉर्ड टूटा। सेंट्रल जेल 133 कैदी समेत ज़िले में एक कोरोना संक्रमित मिले हैं। दुमका में कोरोना से रविवार को तीसरी मौत भी हुई है। सैलून खोलने की अनुमति का नाई समाज ने किया स्वागत। सरकार द्वारा राज्य में सैलून खोलने को दी गई अनुमति का अखिल भारतीय नाई संघ ट्रेड यूनियन ने स्वागत किया है। यूनियन के पूर्व रांची जिला महासचिव मनोज कुमार शर्मा ने कहा कि विगत छह महीना में नाई बंधुओं को काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा है। उन्होंने कर्मचारियों से दुकान को साफ़ सुथरा रखने, सैनिटाइज की व्यवस्था, हाथ में ग्लव्स, मास्क पहनकर काम करने की अपील की है। डिजिटल कंटेंट से आधे बच्चे नहीं पढ़ रहे। राज्य के सरकारी स्कूलों के बच्चों को व्हाट्सएप के ज़रिए डिजिटल कंटेंट उपलब्ध कराया जा रहा है, लेकिन जितने बच्चों को कंटेंट मिल रहा है, उनमें से आधे भी बच्चे नहीं पढ़ रहे। राज्य के छियालीस लाख उनासी हज़ार आठ सौ तिरानवे छात्र छात्राओं में से ग्यारह लाख चौवालीस हज़ार नौ सौ चौवालीस छात्र छात्रा को व्हाट्सएप के ज़रिए डिजिटल कंटेंट उपलब्ध कराया जा रहा है। इनमें से करीब छः लाख बच्चे ही नियमित रूप से कंटेंट देख रहे हैं। राज्य में बेरोजगार रोज़गार के इंतज़ार में। राज्य के युवा रोज़गार की आस में पिछले तीन वर्षों से इंतज़ार कर रहे हैं। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग आठ हज़ार से अधिक बहाली पिछले तीन वर्षों से नहीं निकाल पाया है। आयोग ने नियोजन नीति नहीं होने का कारण बताकर सभी बहालियाँ रोक दी है, जबकि अभ्यर्थियों का कहना है कि न्यायालय ने स्पष्ट कहा है कि चयन व नियुक्ति में किसी प्रकार की कोई रोक नहीं है।
बता दें कि हाई स्कूल शिक्षक, पंचायत सचिव, उत्पाद सिपाही और आईआरबी सिपाही की प्रतियोगिता परीक्षा भी ली जा चुकी है। हाई स्कूल शिक्षक की परीक्षा दो वर्ष पहले ली गई थी, जबकि पंचायत सचिव की परीक्षा तीन वर्ष पहले, वहीं उत्पाद सिपाही की परीक्षा आयोजित किए एक वर्ष का समय गुजर गया है।
अनुबंधित पारा कर्मी संघ के अध्यक्ष बने विनय। झारखंड अनुबंधित पारा चिकित्सा कर्मी संघ का वार्षिक चुनाव रविवार को जिला स्कूल परिसर रांची में आयोजित किया गया। संघ के संरक्षक रामाशीष सिंह के निगरानी में संपन्न हुए राज्य कमेटी के इस चुनाव में सर्वसम्मति से अध्यक्ष के रूप में विनय कुमार सिंह का चयन लगातार चौथी बार निर्विरोध रूप से किया गया।
झारखंड के बच्चे गोल्डन बेबी लीग में हुनर दिखाएंगे। झारखंड फुटबॉल एसोसिएशन के तत्वावधान में ग्रास रूट डेवलपमेंट योजना के तहत गोल्डन बेबी लीग फुटबॉल प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। पहली बार यह प्रतियोगिता रांची, जमशेदपुर, बोकारो, खूंटी सहित कई और जिलों में होगी। एक बार जमशेदपुर ने बेबी लीग कराया था। ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन की इस महत्वाकांक्षी परियोजना को अब तक ग्यारह राज्यों में कराया जा चुका है।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं। Thank you.